हेलो जय हिंद दोस्तों, कैसे हो? तो दोस्तों आज जनरल ड्यूटी के लिए जो relation bharti है और टेन September को एग्जाम है, उसके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आपका ओरिजिनल पेपर से उठाकर आज क्वेश्चन लेकर आया हूं। तो दोस्तों ये क्वेश्चन सभी ओरिजिनल क्वेश्चन है जो यहाँ पे पूछा गया है, यही क्वेश्चन दिखाएगा। तो दोस्तों देखो ये आपका सेंटर जो है ये दुर्ग रेजिमेंट सेंटर आपका फैज़ाबाद का है। ओके, तो दोस्तों ये बहुत ही अच्छा तरह देख लीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे आपका बहुत ज़्यादा क्वेश्चन अच्छा तरह देखा ही नहीं दे रहा है। देखो किस तरह क्वेश्चन पूछा गया, was the first Muslim women ruler of Delhi. देखो और भी क्वेश्चन है, term of Rajya Sabha member, largest irrigation canal is called. देखो बहुत ज़्यादा अच्छा तरह देखा ही नहीं दे रहा है, लेकिन हमारा टीम आपके लिए बहुत ही अच्छा तरह दिखाई देगा, इसीलिए टाइपिंग करके वो PDF में कन्वर्ट कर दिया गया। तो दोस्तों पहला नंबर क्वेश्चन देख लीजिए क्या दिया हुआ है। तो दोस्तों relation bharti के लिए है, यहाँ पे आपका सिर्फ 22 ही क्वेश्चन मिला, बहुत ज़्यादा दिखाई नहीं दे रहा था टेन September के लिए। तो दोस्तों पहला नंबर क्वेश्चन देख लीजिए। तो दोस्तों सेम टू सेम क्वेश्चन है यहाँ पे, who was the first women, आपका जो Muslim women ruler of Delhi. देख लीजिए दिल्ली की पहले मुस्लिम महिला शासक कौन थे, बता दो। चारों ऑप्शन में सही आंसर चुनो। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जो student option A B C D के अंदर ऑप्शन बी को चुना उसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी होगा राइट आंसर, आपका सुल्तान राजिया होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, दो नंबर क्वेश्चन है, term of Rajya Sabha member is. देख लीजिए राज्यसभा संसद का कार्यकाल होता है कितना वर्ष होता है, ये ईयर है, बताओ कितना वर्ष होता है। चारों ऑप्शन में सही आंसर चुनो, दो छः चार पाँच, इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों हमारा जो स्टूडेंट ऑप्शन बी को चुना, आपका सिक्स ईयर छः वर्ष को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the largest irrigation canal in India is called the. देख लीजिए भारत की सबसे बड़ी सिंचाई नहर का कहा जाता है, बता दो। चारों ऑप्शन में सही आंसर चुनो, ए बी सी डी, इसका राइट आंसर क्या होगा बता दो। तो दोस्तों इसी चारों ऑप्शन में हमारा जो स्टूडेंट ऑप्शन डी को चुना, इंदिरा गांधी कैनल को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, Khasi and Garo tribes mainly lived in. देख लीजिए खासी और गारो जनजाति निवास करती है, कहाँ करती है बता दो। चारों ऑप्शन में सही आंसर चुनो, मणिपुर, नागालैंड, मिजोरम, मेघालय, इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों इसी चारों ऑप्शन में हमारा जो स्टूडेंट ऑप्शन डी को चुना, आपका मेघालय को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए।
तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, Kambala race a traditional buffalo race is being held in. देख लीजिए पारंपरिक भैंस दौड़ कंबाला दौड़ आयोजित किया जाता है, कहाँ आयोजित किया जाता है बता दो। चारों ऑप्शन में साइंस चुनो, केरला में, तेलंगाना में, तमिलनाडु में, कर्नाटका में। इसका राइट आंसर बता दो। यहाँ पे बहुत ही अच्छा तरह इसका राइट आंसर ढूंढ कर बता दो। तो दोस्तों इसी चारों ऑप्शन में हमारा जो स्टूडेंट ऑप्शन डी को चुना, कर्नाटका को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी होगा राइट आंसर। क्या होगा? ऑप्शन डी, कर्नाटका में आपका ट्रेडिशनल बफेलो दौड़ आपका कंबाला में किया जाता है, कंबाला दौड़ किया जाता है कर्नाटका में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। Where is Lal Bahadur Shastri National Academy of Administration located? देख लीजिए लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय प्रशासन एकेडमी कहाँ स्थित है बता दो। चारों ऑप्शन में साइंस चुनो, दिल्ली, शिमला, मसूरी, कोलकाता। इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों इसी चारों ऑप्शन में हमारा जो स्टूडेंट ऑप्शन क्या होगा बता दो। देखता हूँ कौन कौन बच्चे इसका राइट आंसर दे पाता है। तो दोस्तों बिल्कुल हमारा जो स्टूडेंट ऑप्शन सी को चुना, मसूरी को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन के पहले हमारा जो स्टूडेंट टेन September Exam के लिए तैयारी कर रहे हो उसके लिए नया पीडीएफ लॉन्च हो गया है। तो दोस्तों उसी पीडीएफ आप पढ़ लिया तो आपका Exam 100% clear. जो ओरिजिनल पेपर आज हो रहा है इसी तरह पिछले फाइव ईयर का या सेवन ईयर का जितने भी क्वेश्चन पूछे गए पंद्रह से लेकर बीस तक या पंद्रह से लेकर तेईस तक जितने भी ओरिजिनल question paper आया था वो हमारा पास है, तकरीबन आपका पंद्रह सौ प्लस क्वेश्चन हो जाएगा। तो दोस्तों हमारा जो स्टूडेंट वो पीडीएफ पंद्रह सौ प्लस क्वेश्चन का पीडीएफ लेना चाहते हो जरूर हमारा इसी नंबर पे कॉल करके ले लीजिए, ओनली 99 रुपया में मिल जाएगा। तो दोस्तों जो स्टूडेंट सोच रहा हो लेंगे क्या नहीं लेंगे, बच्चों आप नया हो आपका पता नहीं है कहाँ से क्वेश्चन पूछता है, आप बुक खरीद कर पढ़ोगे तो आपका दिमाग में समझ नहीं आएगा कहाँ से कहाँ से पढ़ रहा हूँ, लेकिन आप जो ओरिजिनल पेपर में पूछा गया जो क्वेश्चन है वो पढ़ोगे तो आपका दिमाग खुल जाएगा। और हाँ बताएगा इस तरह क्वेश्चन पूछा गया तो इस तरह पढ़ोगे तो आपका Exam 100% clear. इसीलिए जो बंदा अभी तक पीडीएफ नहीं लिया जरूर हमारा इसी नंबर पे कॉल कीजिए और ले लीजिए। पीडीएफ एक बार दिखा देता हूँ किस तरह देखो। तो दोस्तों हमारा पास इसी तरह पेपर आता है। देखो ये कमांड रेजिमेंट सेंटर रंकित में है, जनरल ड्यूटी का है। तो दोस्तों इसी तरह क्वेश्चन आता है, जो क्वेश्चन ये पूछा गया ना, देखो किस तरह क्वेश्चन पूछा गया सभी क्वेश्चन देखो आपका सेम टू सेम ही है। ये आपका जो दुर्ग रेजिमेंट सेंटर का देखा है वो सेम टू सेम का ही है। तो दोस्तों आप जरूर ये पीडीएफ ले लीजिए, ये सेम टू सेम क्वेश्चन ही है। तो दोस्तों जरूर कॉल करके ले लीजिए, पंद्रह सौ प्लस क्वेश्चन आपका फाइव ईयर का मिलेगा, फाइव सिक्स ईयर का। तो दोस्तों जरूर कॉल करके ले लीजिए आप। तो दोस्तों ये है मेन पीडीएफ आपका, देखो relation bharti एंड स्पोर्ट्स भर्ती का है, देखो बहुत ही अच्छा तरह। तो दोस्तों इसी तरह आपका बहुत ज़्यादा क्वेश्चन है, आप क्वेश्चन पढ़ लिया तो Exam 100% clear. तो दोस्तों देखो हिंदी इंग्लिश बोथ लैंग्वेज में मिल जाएगा। तो दोस्तों हमारा जो स्टूडेंट लेना चाहते हो जरूर डिस्क्रिप्शन में नंबर है, उसी नंबर पे कॉल कीजिए और लास्ट में नंबर देखा भी दूंगा, उसी नंबर पे कॉल करके आप ले लीजिए।
तो दोस्तों call time Available है, स्क्रीनशॉट करके रख दो। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, लास्ट में नंबर भी देखा दूंगा। Prime meridian is located at dash degree meridian, बता दो आपका प्राइम मेरिडियन जो डैश डिग्री मेरिडियन पर स्थित है, बता दो चारों ऑप्शन में सही आंसर चुनो। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जो स्टूडेंट एबीसीडी के अंदर ऑप्शन सी को चुना, आपका जीरो डिग्री सेल्सियस को चुना, सॉरी आपका जीरो डिग्री मेरिडियन को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी होगा राइट आंसर, सॉरी सेल्सियस नहीं है मेरिडियन होगा। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, आठ number question, the first session of the Congress was held in, देख लीजिए आईएनसी इंडियन नेशनल कांग्रेस का आपका जो पहला अधिवेशन हुआ था वो कहाँ पे आयोजित किया गया था, बता दो। चारों ऑप्शन में सही आंसर चुनो। तो दोस्तों इसी चारों ऑप्शन में हमारा जो स्टूडेंट ऑप्शन डी को चुना उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी होगा, मुंबई होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर बता दो नेक्स्ट क्वेश्चन का, the most important uranium mine in India located, देख लीजिए भारत की सबसे पूरा आपका महत्वपूर्ण यूरेनियम खदान है कौन सा है, बता दो। ए बी सी डी इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों इसी चारों ऑप्शन में हमारा जो स्टूडेंट ऑप्शन ए को चुना, आपका जदुगुड़ा को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, headquarters of which bank are located in Manipal Karnataka, किस बैंक का मुख्यालय मणिपाल कर्नाटका में स्थित है, बता दो। चारों ऑप्शन में सही आंसर चुनो। तो दोस्तों इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों इसी चारों ऑप्शन में हमारा जो स्टूडेंट ऑप्शन डी को चुना, आपका सिंडिकेट बैंक को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which of the following kingdoms were associated with the life of Buddha, देख लीजिए निम्नलिखित में से कौन सा साम्राज्य बुद्धा के जीवन से संबंधित है, बता दो। चारों ऑप्शन में सही आंसर चुनो। तो दोस्तों इसी चारों ऑप्शन में हमारा जो स्टूडेंट ऑप्शन ए बी के सी डी के अंदर ऑप्शन ए को चुना, मगध को चुना, उसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए होगा राइट आंसर, मगध होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, Meenambakkam international airport located in, देख लीजिए मेनिबक्कम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ है, बता दो। चारों ऑप्शन में सही आंसर चुनो। तो दोस्तों इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों इसी चारों ऑप्शन में हमारा जो स्टूडेंट ऑप्शन डी को चुना, चेन्नई को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन डी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, who was the admitted as, हाँ तो दोस्तों क्या है, थोड़ा दिक्कत हो गया था। हाँ, who was the admitted as tentative Hindu in 1893 in the World Parliament of Religion in Chicago. देख लीजिए अठारह सौ तिरानबे में शिकागो में होने वाला विश्व धर्म सभा में किसको एक प्रभावशाली हिंदू के रूप से स्थापित किया गया था? बता दो चारों ऑप्शन में सही आंसर चुनो। तो दोस्तों इसी चारों ऑप्शन में हमारा जो student option A B C D के अंदर ऑप्शन सी को चुना उसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन सी होगा राइट आंसर, सुभाष चंद्र बोस होगा राइट आंसर, सॉरी आपका वेट ऑप्शन बी होगा राइट आंसर, आपका स्वामी विवेकानंद होगा right answer, option C option B होगा राइट आंसर। थोड़ा दिक्कत हो रहा है कोई बात नहीं, ऑप्शन बी स्वामी विवेकानंद होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, Which of the following is an important tribe of the Dhauladhar range. देख लीजिए निम्नलिखित में से कौन सा धौलाधर पर्वतमाला के महत्वपूर्ण आपका मशहूर जनजाति है, बता दो, उसका नाम बताओ। चारों ऑप्शन में सही आंसर चुनो। तो दोस्तों इसी चारों ऑप्शन में हमारा जो स्टूडेंट ऑप्शन ए को चुना, आपका गादी को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। तो दोस्तों एक भी क्वेश्चन मत छोड़ो क्योंकि सभी क्वेश्चन पूछा गया आपका एग्जाम में, इसीलिए एक भी क्वेश्चन मत छोड़ो, आपका एग्जाम यही से क्लियर कर देगा। और जो स्टूडेंट पीडीएफ अभी तक नहीं लिया जरूर कॉल करके ले लीजिए, आपका एग्जाम वही पीडीएफ 1500 प्लस क्वेश्चन पढ़ लिया तो आपका एग्जाम वहीं से क्लियर कर देगा। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the revolver was invented by. देख लीजिए रिवॉल्वर का इस आविष्कार किसके द्वारा किया गया था, बता दो। चारों ऑप्शन में सही आंसर चुनो। तो दोस्तों ए बी सी डी के अंदर हमारा जो स्टूडेंट ऑप्शन बी को चुना, आपका सैमुअल कार्ट को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, Hertz is the unit of. देख लीजिए हर्ज किसका इकाई है, बता दो। चारों ऑप्शन में सही आंसर चुनो। तो दोस्तों ए बी सी डी के अंदर ऑप्शन जो स्टूडेंट ऑप्शन ए को चुना, फ्रीक्वेंसी आवृत्ति को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, who among the following is controlled as the, sorry wait करो, who among the following is the considered as the father of the artificial intelligence. देख लीजिए निम्नलिखित में से किसको कृत्रिम बुद्धिमान का आपका जनक कहा जाता है, बता दो। चारों ऑप्शन में सही आंसर चुनो, ए बी सी डी इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों इसी चारों ऑप्शन में हमारा जो ऑप्शन, ऑप्शन डी को चुना उसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन डी होगा राइट आंसर, जॉन मैकाथी होगा right answer, option C is the right answer. अठारह नंबर क्वेश्चन देख लीजिए।
The molecular formula of cane sugar is, देख लीजिए गन्ने चीनी का आणविक सूत्र क्या है बता दो। ए बी सी डी इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों इसी चारों ऑप्शन में हमारा जो स्टूडेंट ऑप्शन सी को चुना, आपका C twelve H twenty two O eleven को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, botany is the study of, देख लीजिए वनस्पति विज्ञान का अध्ययन है, क्या है बता दो। बर्ड, ह्यूमन, एनिमल, प्लांट्स, इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों इसके चारों ऑप्शन में हमारा जो स्टूडेंट ऑप्शन डी को चुना, आपका प्लांट्स लाइफ को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा पौधे का जीवन होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the colour of the water is, देख लीजिए पानी का रंग होता है, क्या होता है बता दो। ए बी सी डी इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों इसी चारों ऑप्शन में हमारा जो स्टूडेंट ऑप्शन सी को चुना, कलरलेस को चुना, रंगहीन को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, the SI unit of pressure is, देख लीजिए दब की एसआई इकाई क्या है बता दो। ए बी सी डी इसका राइट आंसर चुन लो। तो दोस्तों इसी चारों ऑप्शन में हमारा जो स्टूडेंट ऑप्शन सी को चुना, प्रेशर का इकाई है पास्कल, ऑप्शन सी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लास्ट क्वेश्चन है इसी प्रश्न पत्र का, which is the longest bone in the human body, देख लीजिए मानव शरीर का सबसे लंबी हड्डी कौन सा है बता दो। तो दोस्तों ए बी सी डी के अंदर हमारा जो student option A B C D के अंदर ऑप्शन डी को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा फीमर होगा राइट आंसर, आपका फीमर होगा राइट आंसर, ऑप्शन डी होगा राइट आंसर। तो दोस्तों आपका ट्वेंटी टू क्वेश्चन के अंदर कितना क्वेश्चन आया जरूर कमेंट सेक्शन में बता देना। और हमारा जो स्टूडेंट हमारा पीडीएफ लेना चाहते हो 99 रुपया का आपका ओरिजिनल क्वेश्चन का 1500 प्लस क्वेश्चन का, तो दोस्तों अभी कॉल कीजिए और ले लीजिए। तो दोस्तों उसके अंदर जीके, मैथ, रीजनिंग, साइंस सभी मिलेगा, जितने भी क्वेश्चन मिला था मैक्सिमम दे देंगे। तो दोस्तों जरूर कॉल कीजिए और ले लीजिए, पेमेंट प्रोसेस सभी जानकारी और पेमेंट करके अभी ले लीजिए, फाइव मिनट के अंदर ही आपका व्हाट्सअप में चला जाएगा हमारे तरफ से। तो दोस्तों अभी कॉल करके ले लीजिए। थैंक यू, जय हिंद।